अस्सलाम वालेकुम। ilm ki shamma में आज की इस वीडियो में आपको सैर कराऊंगी wadi e jinn की, लेकिन रुकिए, पहले ये सुन लीजिए कि ये वीडियो उन तमाम वीडियो से बहुत मुख्तलिफ है जो आज से पहले आपने यूट्यूब पर wadi e jinn के बारे में देखी होंगी। इसमें वो कुछ बताया जाएगा जो आपने इससे पहले कभी नहीं सोचा होगा, इसलिए इस वीडियो को आखिर तक देखें और अपनी नॉलेज को बढ़ाएं और फिर मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि आपको मेरी इस वीडियो को देखकर क्या सीखने को मिला और इससे आपने क्या जाना। wadi e jinn madina Munawwara में मस्जिद नबवी से तकरीबन 35 से 40 किलोमीटर के फासले पर मौजूद है। wadi e jinn तक जाने का सफ़र शुरू हो चुका है। बादल छाए हुए हैं और अतराफ़ में पुरअसरार नज़र आने वाले पहाड़ों का सिलसिला शुरू होने वाला है। इन पहाड़ों को गौर से देखा जाए तो ऐसा लगता है कि इन पर बहुत से नकूश आया हों जिनसे चेहरों की मुशाबहत रखते हों। वहाँ पर एक ढलवान भी है जहाँ पर गाड़ियाँ और पानी और हर चीज़ ऊपर की तरफ चढ़ना शुरू हो जाती है। ये वादी ख़ास तौर पर इसलिए मशहूर है कि यहाँ पर कोई भी गाड़ी इंजन बंद होने के बावजूद चलना शुरू हो जाती है, बल्कि ऊंचाई पर भी चढ़ना शुरू हो जाती है और इसकी स्पीड 100-120 तक पहुंच जाती है। ना सिर्फ गाड़ी बल्कि कोई भी गोल चीज़ यानी पानी की बोतल भी बग़ैर किसी सहारे के ऊपर की तरफ यानी ऊंचाई की तरफ जाना शुरू हो जाती है। हत्ता कि पानी को अगर गिराया जाए तो वो भी ऊंचाई की तरफ जाता है। इस वजह से लोगों के दरमियान बहुत से किस्से मशहूर हैं कि इस वादी में जिन हैं जो कि गाड़ियों को धकेलते हैं। और ये भी कहा जाता है कि इन वादियों में मौजूद पहाड़ियों में ऐसी मगनातीसी ताकत है जो हर चीज़ को अपनी तरफ खींचती है और कुछ लोग इस अमल को मुआजिज़ा भी तसव्वुर करते हैं। इन पहाड़ियों को मकनातीसी पहाड़ और मैग्नेटिक हिल्स भी कहा जाता है और ग्रेट gravity hills भी कहते हैं। इस वादी में किसी की कोई रिहाइश भी मौजूद नहीं है। ये इलाका सुनसान ही रहता है। जब कोई यहाँ इस वादी को देखने आता है तो बस वही लोग नज़र आते हैं, इसके अलावा यहाँ किसी की कोई रिहाइश मौजूद नहीं है। यहाँ पर यह बात भी मशहूर है कि लोग जब यहाँ पर इस वादी को देखने आते हैं तो जिन्नात जो हैं वो इस वादी से इनको निकालने के दर पे होते हैं और किसी भी तरह से इनकी गाड़ियों को जो बंद करते हैं फिर से धकेल कर इस इलाके से बाहर निकालने की कोशिश करते हैं। लोगों का ये भी कहना है। वहाँ के लोगों का ये भी कहना है कि कुछ लोगों ने यहाँ रात को रुकने की कोशिश की और पड़ाव डाला तो इनको अजीब अजीब सी आवाज़ें आईं और उनसे कहा गया कि हमारी जगह है ये और यहाँ से चले जाओ। इसके अलावा कुछ लोगों को आग के शोले भड़कते हुए दूर से नज़र आए और कुछ लोगों ने ऐसे शोलों को अपनी तरफ लपकता हुआ भी देखा।
अभी तक जो बातें मैंने आपको बताई वो लोग कहते हैं। इसमें लोगों को दो गिरोहों में बांटा जा सकता है। एक गिरोह इस वादी को देवमालाई किस्से और कहानियों से जोड़ता है, जबकि दूसरा गिरोह इस वादी को साइंस की तरफ मोड़ता दिखाई देता है। लेकिन सच कोई भी नहीं बोलता है और सच आपको सिर्फ और सिर्फ आपका दिल बताएगा। आप अपने दिल से ज़रा पूछें कि ये क्या है, इस वादी की हकीकत क्या है, फिर देखें आपको आपका दिल ही सच्चाई से आगाह करेगा। अब मैं आपको बताती हूँ कि मेरा दिल क्या कहता है इस बारे में। मेरा दिल ये कहता है कि अल्लाह हर चीज़ पर कादिर है। वो जब चाहेगा इन पहाड़ों को रुई के गालों की तरह उड़ा उड़ा देगा, हवा में उड़ा देगा। इसके चाहे इसके चाहने से सिर्फ छः दिन में पूरी कायनात ने वजूद पाया और इंसान, जिन्नात और हर मखलूक को अल्लाह ही ने पैदा किया और अल्लाह ही मारता है। तो अल्लाह ने इस वादी में अगर ये ताकत और कुदरत भर दी तो क्या इनफरादी बात है। कौन सी साइंस ये बात मानने को तैयार है कि छः दिन में पूरी कायनात बन गई? लेकिन कुरान में ये सब लिखा है, आप पढ़ सकते हैं। अल्लाह दिन को रात और रात को दिन में तब्दील कर देता है। सूरज गिरन में सभी ने ये मुशाहिदा किया है। समंदर की तह से मोती निकलता है जो बारिश के कतरे से वजूद पाता है। ये है अल्लाह की शान। आपने डेड सी के बारे में भी सुना होगा, इसको बहर मुर्दार भी कहते हैं। इसका पानी इतना नमकीन है कि कड़वा महसूस होता है। इसमें सुई भी नहीं डुबोई जा सकती और ना ही कोई इंसान इसमें डूब सकता है, ना कोई जानवर इसमें ज़िंदा रह सकता है। ये सब अल्लाह की शान है और इस सब से ये बात साबित होती है, ये सब अल्लाह की शान है और इस सब से ये बात साबित होती है कि अल्लाह हर वो कुछ कर सकता है जिसको अकल तस्लीम करने से इनकार करती है। इसको किसी भी साइंसी एंगल से देख लो, लेकिन कर तो अल्लाह ही रहा है ना। एक छोटे से बीज से तनावर दरख्त का उगना, एक नापाक नुतफे से इंसान का पैदा होना, बगैर पिलर के आसमान का वजूद और सिर्फ और सिर्फ रब ज़ुल जलाल का कमाल है। इन वादियों में अगर कशिश है तो मेरे अल्लाह ने पैदा की है। ये कशिश खाने काबा में भी है और रोज़ा रसूल में भी है। आप देखें मुसलमान किस तरह से खींचे चले आते हैं, ना माल देखते हैं ना आल देखते हैं, अपने छोटे छोटे बच्चों को रिश्तेदारों के पास छोड़कर हज पर चले आते हैं। हम जब 2019 में हज पर गए थे तो वहाँ पहुंचकर हमारा दिल ही ना चाहता था कि हम घर वापस आएँ। बस ये ही कशिश थी, मदीना में रुक जाएं, यही कि हम मक्का में रुक जाएं। अब इसमें कौन सी मकनातीसी कशिश ढूंढेंगे ये साइंस के गीत गाने वाले। मुसलमान खींचे चले आते हैं पूरे वर्ल्ड से, तमाम दुनिया से, एक ही सिमत अल्लाह के घर और रोज़ा रसूल पर। अब मुझे कमेंट में आप ज़रूर बताइएगा कि आप क्या मेरी इस बात से, इस राय से इत्तेफाक करते हैं। मुझे दुआओं में बहुत याद रखिएगा और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह।